दोस्तो अपने वर्टसब को तो कही दिनों से आप यूज करते होंगे लेकिन दोस्तो आज जो मैं आपको चार ट्रिक देने वालाना बहुत ही अल्टिमेंट और पलस आप सभी के लिए बहुत जादा यूज़पूल है अगर दोस्तो वर्टसब डेली लाफ में यूज करते हो तो ये ट्रिक को ज़रूर आपको यूज करना चाहिए और आपको पता होना चाहिए अगर दोस्तों जानना चाहते हैं कि What's Up के अंदर इसी कौन से ट्रिक है जिससे आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को पुड़ी लास– तक देखेगा, मैं आपको इस वीडियो के अंदर इसी चीछिस के मारे में आपको बतानी वाला हूं तो चलि मैं आपको बता देता हूँ इस वीडियो कें अदर मैं कर लेता हूँ वीडियो स्टार्ट तो दोस्तो देख सकती है मेरा स्मार्ट्फउन और चलि मैं आपको बता देता वर्टसप की एक नहीं दो नहीं चार ऐसी कमाल की hidden और secret trick के बार में जो आप लोग नहीं जानतोंगे अगर दोस्तों ये trick के बार में जानना चाते तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को like करना होगा तो जैसे चार काम करने के बाद चलि मैं आपको बता देता वर्टसप की वो चार trick कौन सी है तो सबसे पहले अपने मोबाल की वर्टसप को open करना होगा वर्टसप को open करने के बाद यहाँ पे कोई contact को choose कर लेना होगा और यहाँ पे देख रहे कि यह उल्टा मैसेज देख रहे हैं मैंने यहाँ पे लिखा हूँ I love you, I love you यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं यहाँ पे उल्टा मैसेज आप कैसे भेज सकते हैं किसी friend को ताकि वो काफी ज़्यादा चौक जाएगा और घबरा जाएगा तो इसके लिए आपको क्या करना होगा एक application की जरुत पड़ेगा जिसका नाम है flap text तो इस application का वीडियो के नीचे लिंक दे दूँगा आपको किलिक करके इस app को install करने के बाद आपन कीजेगा चली यहाँ पर वर्टसब को open करता हो यहाँ पर paste कर दीजे और यहाँ पर message कर लिजे और आपका फिरेंड यहाँ पर चौक जागा कि यह क्या message लिखा हुआ है तो यह बहुती कमाल के trick है जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा उसके बाद दोसो चली मैं आपको दूसरा trick के बारें बताओ जो बहुती ultimate और बहुती unique है उसके लिए आपको वर्टसब को open करना होगा कोई contract को choose कर लिजे और जैसे contract को choose करने के बाद यहाँ पर देख रहे हैं कि welcome लिखा हुआ है यहाँ पर और भी different में emoji के साथ आप यहाँ पर welcome love you जो भी आप effect डालना चाहते हैं यहाँ पर आप डाल करके भेज सकते हैं तो यह सब मैंने कैसे किया और आप कैसे कर सकते हैं तो चलिए इसके बारे में आपको बता दूँ तो इसके लिए आपको क्या करना होगा एक application की जरुत पड़ेगा जिसका नाम है emoji later तो इस app का link video के नीचे दे दूँगा आपको क्लिक करके इस app को install कर लेना होगा और जैसे install करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको word लिखना होगा चलिए यहाँ पर word लिख देता हूँ ठीक है तो यहाँ पर emoji लिख दीजगा चलिए यहाँ पर क्या कर लेता हूँ image के खिलिक कीजगा hold कीजगा और यहाँ पर emoji कोई भी ले लिजगा चलिए यहाँ पर emoji यह ले लिया हूँ और यह लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखरे बन चुका और जैसे बनने के बाद अगर आप इसे share करना चाहते हैं, तो भी पलस ऐगन पर क्लिक कीजें, और यहाँ पर यहाँ पर कोपी कर लिजें, और simple है, तो आप वर्टसप को बह जाएंगे, और यहाँ पर simple आपको paste कर लिजें, और यहाँ पर send कर लिजें, देख सकते हैं, यहाँ यूनिक तरीके से यहाँ पर आप भेज सकते हैं अपने friend को तो काफी ultimate trick है उसके बाद दोस्तों चले मैं आपको तीसरा trick के बाद करूँ जो अपने आपका UDIC है जो उसके लिए आपको क्या करना होगा सबसे पहले अपने mobile की वर्टसब को आपिन करना होगा और जैसे वर्टसब को आपिन करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं कुछ इस्टालिज में यहाँ आप जीफी भेज सकते हैं अपने से खुद से read करके वो कैसे और आप यह कैसे भेज सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना होगा एक application की ज़रुत पड़ेगा जिसका नाम है live takes तो इस app का link वीडियो के नीचे देदेगा आपको click करके इस app को install करना होगा और install करने के बाद सबसे पहले आपको background change करना होगा तो यहाँ पे background change कर लिजे और change करने के बाद यहाँ पे आपको लिक्स बनेगा अगर इसे share करना चाहते हैं तो share वाला बटन पर किलिक किजे और यहाँ पे वर्टसप को चूज कर लिजे और जैसे वर्टसप को चूज करने के बाद अपने फ्रेंड को भेज सकते हैं जो भी फ्रेंड आप भेजना चाहते हैं आप यहां पर क्लिक करके भेज देज़ेगा तो यह भी काफी यूनिक और काफी कमाल किया जो अपने वर्ड से लिख करके और लाइफ भेज सकते हैं तो यह जरूर ट्राइक अपने वर्डसब के अंदर उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको चौठा और लाष्ट सीक्रेट के बारें बतानू वाला हूं जैसे दोस्तों फोर इक्जमपल कि यह वर्डसब एश्टेज है ठीक है यह वर्डसब एश्टेज है अगर आप लगाते हैं और आप नहीं चाहते कि मेरे श्टेज को कोई और पड़े या आपकी जो Special Friend है वही Statues को देख पाए तो वो कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे धिरी डॉट पर जाना AOGा पही देख रहे हैं नमर को click करना होगा देख रहे की my contact होगा तो उसको छोड़ करके दूसरे नमर पर देख रहे है my contact please तो यहाँ पर click करके और जो भी contact को भीजना चाएं उसको यहाँ पर simple का करना होगा choose करके यहाँ पर okay पर click कर लिजे तो यही फिरेंट देख पाएगा आपके status को बांकी कोई और नहीं देख पाएगा अगर दोस्तो उल्ली मी करना चाहते तो उल्ली मी कर सकते हैं तो यही था चार्ट ट्रिक जो बहुत ही unique और बहुत ही ultimate है उमिद करता हूँ कि यह चार्ट ट्रिक आपको बहुत ज्यादा पसंद आओगा और दोस्तो जितनी भ झुत बाइ